दोस्तों, आपको याद होगा Apple ने विपक्षी नेताओं और पत्रकारों के फोन पर सरकार प्रायोजित यानी स्टेट स्पॉन्सर्ड हमले को लेकर के चेतावनी दी थी। अक्टूबर के महीने में कहा गया था कि यह हैकिंग थ्रेट जो है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड है, जिसके बाद मोदी सरकार ने Apple की कैलिफोर्निया हेडक्वार्टर तक पहुंच गई थी। बकायदा Apple अधिकारियों को थ्रेट दिया गया था। इसमें सरकार की कोई गलती नहीं है, ये कोई एल्गोरिदम एरर है, ऐसा कहने के लिए प्रेशर बनाया गया था Apple पर। जी हां, सही सुन रहे हैं आप। और इसका खुलासा वॉशिंगटन पोस्ट ने किया है। इस आर्टिकल में इसका खुलासा हुआ है। खबर बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और एक्सक्लूसिव भी है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, पूरा देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देश नीति पर।
देश नीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
Apple द्वारा अक्टूबर में स्वतंत्र भारतीय पत्रकारों यानी जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं उन पर और साथ ही साथ विपक्षी दल के जितने भी कद्दावर नेता हैं, राजनेताओं को चेतावनी देने के एक दिन बाद, यानी Apple ने जो वो एक थ्रेट मैसेज आया था Apple की ओर से कि आपकी फोन हैकिंग की कोशिश हो रही है और ये स्टेट स्पॉन्सर्ड है, इस मैसेज के बाद, इस अलर्ट के बाद सरकारी हैकरों ने उनके आईफोन्स में सेंध लगाने की कोशिश की होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तहत अधिकारियों ने तुरंत Apple के खिलाफ कार्रवाई की। यानी Apple ने अगर अलर्ट किया है कि आपके फोन में सेंध लगाने की कोशिश हो रही है, पेगासस या उस तरह के कोई मैलवेयर या कोई स्पाईवेयर डालने की कोशिश हो रही है, कोई आपके फोन को हैक करने की कोशिश हो रही है और ये स्टेट स्पॉन्सर्ड है यानी सरकार नियोजित है, इसमें सरकार की जवाबदेही बनती है, लेकिन उसके जगह पर सरकार जा करके ना Apple का कॉलर पकड़ लेती है। ये रिपोर्ट वॉशिंगटन पोस्ट ने पब्लिश किया है। सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी भाजपा के अधिकारियों ने सार्वजनिक रूप से सवाल उठाया कि क्या सिलिकॉन वैली कंपनी के आंतरिक खतरा एल्गोरिदम दोषपूर्ण है, क्या इसमें कोई मिस्टेक है। इस पर Apple से कहा गया कि आप एक प्रेस प्रेस रिलीज कीजिए और कहिए कि ये आपके एल्गोरिदम में कोई प्रॉब्लम है, ये स्टेट स्पॉन्सर्ड नहीं है। सरकार को इस तरह इससे कैसे बचाना है उसका आप पथ, उसका आप जरिया ढूंढिए। The Washington post ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इन नेताओं की, यानी ये जो तस्वीर आपके स्क्रीन पर इस वक्त है, ये सभी नेताओं के शिकायतों के बाद भारत सरकार बहुत सक्रिय हो गई थी और Apple के खिलाफ हो गई थी। अखबार लिखता है, वॉशिंगटन पोस्ट लिखता है कि उसे मामले की जानकारी रखने वाले तीन लोगों से यह सूचना मिली है कि मोदी सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों ने Apple के भारत में प्रतिनिधि को फोन किया था और मांग की थी कि कंपनी इन वार्निंग्स के राजनीतिक प्रभाव कम करने में मदद करे। यानी इसमें जो स्टेट स्पॉन्सर्ड वर्ड है इसे कहीं ना कहीं Apple को जस्टिफाई करने के लिए कहा गया था। दोस्तों, रिपोर्ट कहती है कि उन्होंने Apple के सिक्योरिटी एक्सपर्ट को भी विदेश से भारत में मीटिंग के लिए बुलाया, जहां भारतीय अधिकारियों ने इस बात का दबाव बनाया, उस कैलिफोर्निया के जो ऑफिस के हेड हैं उन पर यह दबाव बनाया गया कि कंपनी चेतावनी जारी करने की कोई वैकल्पिक वजह बताए, यानी ये स्टेट स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये अचानक अलर्ट क्यों आ गया, इसके लिए Apple को कुछ ना कुछ एक सोल्यूशन ऐसा क्यों हुआ ये बताना होगा ताकि मोदी सरकार बच जाए। एक व्यक्ति ने the Washington post से कहा, अपना नाम ना बताते हुए, कि जो भारतीय अधिकारी थे, जो सरकारी अधिकारी थे, वो Apple के अधिकारियों पर ना गुस्सा करते हुए नजर आ रहे थे, वो बहुत ज्यादा गुस्से में थे। अक्टूबर में जिन बीस लोगों को Apple की तरफ से ये चेतावनियां मिली थी, वे सभी सार्वजनिक रूप से मोदी सरकार या भारतीय प्रधानमंत्री के सहयोगी उद्योगपति गौतम अडानी के आलोचक हैं, उन पर सवाल उठाते आए हैं। भारत सरकार ने फोन पर किसी तरह के हैकिंग अटैक में शामिल होने से इनकार किया था और कहा था कि ऐसे अलर्ट दुनिया के कई देशों में अक्सर लोगों को मिल जाता है। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री ये भी कहा था, उन्होंने ये भी कहा था कि सरकार हैकिंग के इन आरोपों की जांच कर रही है, लेकिन कैसा जांच कर रही है वो अब तक सामने नहीं आई, उसकी उसकी कोई भी रिपोर्ट जो है सामने नहीं आया। साथ में यह भी लिखा गया वॉशिंगटन पोस्ट में कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगभग एक दशक पहले सत्ता में आए, तब से उन्होंने बार बार इस विशाल लोकतंत्र में मतदाताओं को एकजुट किया है और हिंदू बहुसंख्यक और मुस्लिम अल्पसंख्यक के बीच मतभेदों का फायदा उठाकर अपनी पार्टी की शक्ति को मजबूत किया है। उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी के बाद से भारत में धार्मिक तनाव मौजूद है और मोदी की भारतीय जनता पार्टी और उससे आगे के दक्षिणपंथी जो लोग हैं उन्होंने हिंदुओं से समर्थन हासिल करने के लिए मुसलमानों के खिलाफ भड़काऊ बयानबाजी और हिंसा की। आलोचनात्मक विचारों पर सरकारी सरकार जो है वो हमेशा हमेशा सेंसरशिप बढ़ा रही है। दुनिया के सबसे बड़े बाजारों में से एक जो कि सिलिकॉन वैली है, वहां के जो बड़े बिग टेक कंपनीज है, बड़ी बिग टेक कंपनीज है, उन पर भी, उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी अन्य बिग टेक फर्मों ने अक्सर जो है मोदी और उनके सहयोगियों को वही दिया जो वो चाहते हैं। जैसे हमने फेसबुक को देखा, मेटा को देखा, यूट्यूब को देखा। डिजिटल अधिकार समूहों, उद्योग श्रमिकों और भारतीय पत्रकारों के अनुसार हालिया प्रकरण ने, यानी जिस तरह से Apple ने अलर्ट जारी किया और उसके बाद Apple के अधिकारियों को भारत सरकार ने थ्रेट दिया कि इसमें से जो स्टेट स्टेट स्पॉन्सर्ड यानी कि आ, सरकार प्रायोजित जो बात आगे किया गया उससे बचाइए हमें कैसे भी करके, आप प्रेस रिलीज कीजिए, जो आपको इसके लिए कहना पड़ जाए ये गलती Apple की ओर से हुई है ये आप कहिए। जबकि Apple ने साफ कर दिया था कि हमारे से कोई गलती नहीं हुई है, इन बीस फोनों के साथ छेड़छाड़ हुई है, तब जाकर के ये अलर्ट सामने आया। अक्टूबर के अंत में Apple की चेतावनियों के बाद प्राप्त होने वाले बीस से अधिक लोगों में से कई सार्वजनिक रूप से मोदी या उनके लंबे समय के सहयोगी भारतीय ऊर्जा और बुनियादी ढांचे के दिग्गज गौतम अडानी के आलोचक रहे। और ये कहा गया कि शायद इसी के चलते जो भी मोदी जी के आलोचक हैं, जो भी अडानी के आलोचक हैं, उन पर कहीं ना कहीं हमला किया गया। और यही खुलासा जो है यही खुलासा जो है वॉशिंगटन पोस्ट ने किया है। उनमें पश्चिम बंगाल राज्य के एक फायर ब्रांड राजनेता, दक्षिण भारत के एक कम्युनिस्ट नेता, देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के कई दिल्ली स्थित प्रवक्ता शामिल थे। मोदी सरकार ने कभी भी स्पाईवेयर के उपयोग की पुष्टि ना तो की है और ना ही खंडन किया है। पेगासस को लेकर के आपको पता ही है कि क्या कुछ हुआ था और उसने इसकी जांच के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्ति समिति के साथ सहयोग करने से भी इनकार कर दिया। यानी सदन में भी इस बात को उठाया गया था कि ये जो विपक्षी नेताओं के फोन में अचानक उसे हैक करने की कोशिश की गई, उसमें Apple की ओर से इस तरह के अलर्ट्स आए, इसको लेकर के वो सुप्रीम कोर्ट का इंटरवीन चाह रहे थे। वो चाह रहे थे कि सरकार इस पर जांच करे, लेकिन सरकार किसी तरह के सहयोग करने से इनकार कर दिया है और साफ कह दिया इस तरह के पॉपअप मैसेजेस हर जगह पर आ जाता है, हर देश में ऐसा होता है। और उल्टे दरवाजे से Apple का कॉलर पकड़ लिया। Apple को कहा गया कि ऐसा जो मैसेज आया है इसकी जानकारी नहीं आपको देनी है, आपको बताना यह है कि ये गलती से हो गया, आपके एल्गोरिदम में कुछ ना कुछ इशू हो गया, कोई एरर आ गया या बग्स आ गए जिसके चलते ऐसा हुआ, ऐसा कहने के लिए कहा गया। लेकिन Apple जो है मोदी सरकार के आगे, Apple कंपनी जो है वो झुकी नहीं। यानी ये साफ हो गया कि मोदी सरकार Apple जैसी बिग टेक कंपनी को भी धमकाने पर उतर सकती है। दोस्तों, बीबीसी को बैन करने की मांग उठाई गई थी, आपको याद होगा बीबीसी डॉक्यूमेंट्री मोदी कैप्शन आने के बाद कि गुजरात दंगे को लेकर के बीबीसी ने जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है उसे बैन किया गया पहले तो, और फिर बीबीसी को ही देश से, भारत से बैन करने की कोशिश की गई। बकायदा इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में मामला गया। वो तो बाद की बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाया कि ऐसा हो नहीं सकता, मीडिया को इस तरह से दबा नहीं सकते। हमेशा चाहे आप वॉशिंगटन पोस्ट ले लीजिए, चाहे आप न्यूयॉर्क टाइम्स ले लीजिए, गार्जियन ले लीजिए, जब भी मोदी सरकार का कोई भी अखबार आलोचना करता है तो उसे हमेशा देश विरोधी, मोदी विरोधी और भारत विरोधी कहा जाता है। दोस्तों, आपको तो याद होगा ना, वो एक खबर मैं आपको बताई थी कि टफ लव ट्रायंगल, साउथ अफ्रीकी अखबार ने इस आर्टिकल, जो आर्टिकल आपके स्क्रीन पर इस वक्त है, इस आर्टिकल में पीएम मोदी के साउथ अफ्रीकी दौरे की पोल खोल दी थी। एक ऐसी सच्चाई को उजागर किया था कि मोदी सरकार को अखबार का ही मुंह बंद करना पड़ गया था। आर्टिकल को इंडियन पोर्टल से ब्लॉक करना पड़ा या ब्लॉक कर दिया गया। और सबसे बड़ी बात कि जो मीडिया पोर्टल के साथ मोदी सरकार ने ऐसा किया था, उस पोर्टल ने यह आरोप लगाया था कि हमारे पोर्टल को हैक किया गया, जिसके बाद साउथ अफ्रीकी अखबार डेली मैवरिक मोदी सरकार पर आग की तरह बरसी थी, क्योंकि साउथ अफ्रीकी अखबार ने यह खुलासा किया था कि साउथ अफ्रीकी प्रेसिडेंट ब्रिक्स समिट में जब मोदी और शी जिनपिंग पहुंचे थे तब मोदी जी को रिसीव करने के लिए प्रेसिडेंट रामाफोसा नहीं आए थे और वहीं चीनी राष्ट्रपति को रिसीव करने के लिए रामाफोसा खुद पहुंचे थे। इसके चलते मोदी जी गुस्सा करके एयरजेट से बाहर ही नहीं आए थे, एक घंटा तक वो अंदर ही बैठे थे। इस इसे रिपोर्ट करने के बाद मैवरिक के साथ क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि सरकार ने अखबार की वेबसाइट पर साइबर साइबर हमला कर दिया था, ऐसा डेली मैवरिक ने दावा किया था। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि इससे लोकतांत्रिक देश भारत का सर गर्व से ऊंचा होता है अंतर्राष्ट्रीय पटल पर? क्या हम नॉर्थ कोरिया तानाशाह नहीं बन गए हैं? आप अपनी राय इस पूरे विषय पर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर इस तरह की कार्रवाई, इस तरह से पेगासस हो गया, कोई भी मैलवेयर या स्पाईवेयर के जरिए अगर जासूसी करने की कोशिश की जाती है विपक्षी नेताओं के खिलाफ, इंडिपेंडेंट पत्रकारों के खिलाफ, उस पर अगर जांच की मांग की जाए तो जिस कंपनी ने पॉपअप करके अलर्ट करवाया उस कंपनी का सरकार कॉलर पकड़ लेती है, वो भी Apple जैसी कंपनी का। इस पूरे विषय को आप किस अंदाज में देखते हैं, हमारे साथ अपनी राय शेयर कीजिएगा। रिपोर्ट और वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, देशनीति को फेसबुक पर फॉलो कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो अंत में thanks option का इस्तेमाल करें और आर्थिक तौर पर देशनीति की मदद करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।